Tejashwi Yadav को RJD का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने की चल रही तैयारी के बीच पार्टी के वरिष्ठ नेता Shivanand Tiwari का एक बड़ा बयान सामने आ गया है। पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष Shivanand Tiwari ने RJD में बदलाव और पार्टी की कमान तेजस्वी को सौंपने की चर्चा को मीडिया का शगुफा बताया। Shivanand Tiwari ने तो यहाँ तक कह दिया कि पार्टी में क्यों बदलाव होगा, तेजस्वी तो हमारे पहले से ही नेता है, उनके नेतृत्व में ही विधानसभा का चुनाव लड़ा गया है। Shivanand Tiwari का कहना है कि विधानसभा चुनाव में कहीं कोई कमी तो नहीं दिखी, अगर Tejashwi Yadav राष्ट्रीय अध्यक्ष बन जाएंगे तो उससे क्या होगा, राजद को संभालना कोई पहाड़ का काम तो है नहीं, लेकिन अभी इसकी कोई जरूरत नहीं। उन्होंने कहा कि आज भी Tejashwi Yadav ही नेता है, लेकिन वे कभी नहीं चाहेंगे कि उनके पिता जो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनसे यह पद ले ले, इसकी कोई जरूरत नहीं है और तेजस्वी ऐसा नहीं चाहेंगे। Shivanand Tiwari ने कहा कि पार्टी के स्थापना दिवस पर सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का जबरदस्त भाषण हुआ। मैंने सोचा नहीं था कि तबीयत खराब होने के बावजूद वे इतना शानदार भाषण दे सकेंगे, लेकिन उन्होंने पूरे तरीके से पॉलिटिकल भाषण दिया। हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव के पास जो तजुर्बा और अनुभव है वह स्कूल कॉलेज में नहीं पढ़ाया जाता। उनके अनुभव का लाभ बेटे तेजस्वी को मिल रहा है। Shivanand Tiwari ने कहा कि यह मीडिया का ख्याली पुलाव है कि तेजस्वी राष्ट्रीय अध्यक्ष बन रहे हैं, अभी इसकी कोई ज़रूरत नहीं। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक तेजस्वी को राष्ट्रीय अध्यक्ष के तौर पर सीधे कुर्सी पर बैठाने की जगह यह काम चरणबद्ध तरीके से किया जाएगा। पहले तेजस्वी को कार्यकारी अध्यक्ष बनाया जा सकता है, उसके बाद 2022 में राष्ट्रीय अध्यक्ष की कमान दी जाएगी। कोरोना की स्थिति थोड़ी बेहतर हो तो लालू प्रसाद यादव Patna पहुंचेंगे और उसके बाद ही Tejashwi Yadav को बड़ी जिम्मेदारी देने की घोषणा होगी।
Latest खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Nation Bharat को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई खबर छूट न पाए।